अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं कहता हूँ लोग खैरियत से होंगे। आज वीडियो में हम बात करेंगे dastak facilitator एप्लीकेशन। जब आप अकाउंट क्रिएट करते हैं तो वहाँ पे IBAN number जो बैंक का नंबर होता है वो मांगा जाता है। सबसे पहले आपको बता दूं, यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पे सबसे पहले आपके पूछा जाता है आप, आपका जो अकाउंट है वो किस बैंक में है, तो वहाँ पे आपने सेलेक्ट कर देना है। वहाँ पे इजी पैसा और मोबलिंक का भी वहाँ पे ऑप्शन अवेलेबल है। अगर आपके पास IBAN number उसका अवेलेबल है, यानी IBAN number available है पूरा अकाउंट, तो वो आप वहाँ पे सिलेक्ट करते उसे एंटर कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आ जाता है आपने बैंक सेलेक्ट करना है। वहाँ पे आपका जो भी बैंक है वहाँ पे आपने ढूंढ के फाइंड करके उसे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नंबर दो पे आ जाता है अकाउंट टाइटल। अकाउंट टाइटल का मतलब है कि जिसके नाम पर बैंक अकाउंट है, यानी जो आपको चेकबुक मिली है उसके ऊपर एक अकाउंट टाइटल लिखा होगा, यानी नाम लिखा होगा जिसके नाम पर ये बैंक अकाउंट है, वो आपने लिखना है। उसका मतलब है अकाउंट टाइटल। चेकबुक आप देख सकते हैं, वहाँ पे नाम लिखा होगा जिसके नाम पर बैंक अकाउंट होगा वो है अकाउंट टाइटल, वहाँ पे आपने लिख देना है। उसके बाद आ जाता है IBAN number. आपने चेकबुक ओपन करनी है, वहाँ पे लिखा होगा IBAN number, वो आपने मुकम्मल वहाँ पे देखकर चेकबुक से आपने यहाँ पे एंटर कर देना है। सिर्फ ये आपने करना है। नंबर वन, आपने अपना जो बैंक है उसका नाम वहाँ पे देखना है, कौन सा आपका बैंक है। नंबर टू, आपने अकाउंट टाइटल, और नंबर थ्री IBAN जो लिखा हुआ है वहाँ पे आपने अपने अकाउंट या जो चेकबुक के ऊपर IBAN लिखा हुआ, आपने चेकबुक चेक करनी है, वहाँ पे लिखा हुआ आपको मिल जाएगा IBAN number, वो आपने मुकम्मल देखकर वहाँ पे एंटर कर देना है। सिर्फ ये तीन चीज़ें हैं। उसके बाद अगर कोई इन्फॉर्मेशन मांगी जाती है बैंक अकाउंट नंबर, तो आपने वो सिंपल सा लिखना है। चेकबुक के ऊपर सारी डिटेल लिखी होती है, IBAN number, account number जो कि आपको वहाँ पे प्रोवाइड करना होता है वो कंप्लीट होता है। IBAN number वहाँ पे लिखा हुआ होगा, वो आपने वहाँ पे चेकबुक से चेक कर लेना है। उम्मीद करता हूँ आज वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको आज वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिएगा, नीचे कमेंट कीजिएगा और HiTechUmair यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगली वीडियो में फिर आते रहूँगे। अल्लाह हाफिज़।